आज इन्होंने संजे सिंग को गिरफतार कर लिया संजे सिंग नरेंद्र मोदी जी के भरष्टाचार के खिलाफ इस देश की सबसे बुलंद आवाज है मोदी जी सर से पैर तक भरष्टाचार के अंदर डूबे हुए है और मैं समझता हूँ कि शायद आजाद भारत के सबसे भरष्टाचारी प्रधान मंत्री अगर कोई है तो वो नरेंद्र मोदी जी है हम आदमी पार्टी एक कट्टर इमानदार पार्टी है हम सब जानते हैं कि इमानदारी का रास्ता बड़ा कठिन रास्ता होता है आज अगर हम इन लोगों की तरह बेइमान हो जाएं तो हमारी सारी समस्याँ खतम हो जाएंगी हम कट्टर इमानदार है इसी वजए से ये सारी समस्याँ आ रही है इन लोगों ने यही इनकी सबसे बड़ी दुख्ती रग यही है कि यह सर से लेके पैर तक भरष्टा चारी है और इन लोगों से हमारी इमानदारी का काउंटर नहीं है इनके पास इन्होंने हमें बदराम करने की खूब कोशिश की कभी कहते हैं कि केजरी वाल ने बसों में पैसे खा लिए कभी कहते हैं केजरी वाल बिजली में पैसे खा गया कभी कहते हैं केजरी वाल पानी में पैसे खा गया कभी कहते हैं केजरी वाल ने स्कूल बनवाने में पैसे खा लिए कभी कहते हैं कि इजरीवाल सडक बनवाने में पैसे खा गया इन्होंने सारी इतनी सारी स्मिरको आठ साल हुए मुख्यमंत्री बने आठ साल में इन्होंने मेरे सातों जनम चान मारे लेकिन इनको कुछ नहीं मिला कोई भरष्टाचार नहीं मिला कोई गलत काम नहीं मिला अब पिछले एक साल से इन्होंने नया रागलापना चालो किया शराब घोटाला शराब घोटाला शराब घोटाला इस शराब घोटाले के उपर इन्होंने हजार से जादा एक हजार से जादा रेड मार चुके है पता नहीं कितने लोगों को गिरफ़तार कर चुके कहते हैं 100 करोड रुपे का शराब घोटाला लेकिन इनको इतनी रेड मारने के बाद भी 54 भी नहीं मिली इन लोगों को एक भी पैसा नहीं मिला कहीं कोई पैसा नहीं मिला संजे सिंग नरेंद्र मोदी जी के भरष्टाचार के खिलाफ इस देश की सबसे बुलंद आवाज है मोदी जी सर से पैर तक भरष्टाचार के अंदर डूबे हुए है और मैं समझता हूँ कि शायद आजाद भारत के सबसे भरष्टाचारी प्रधानमंत्री अगर कोई है तो वो नरेंद्र मोदी जी है कल जब इनकी सरकार नहीं रहेगी और इनके कारनामों की जाच की जाएगी तो पता चलेगा कि इन्होंने कितना भरष्टाचार किया है और उस भरष्टाचार के खिलाफ सबसे बुलंद आवाज संसद के अंदर और संसद के बाहर संजय सिंग के थी वो मोदी जी को बरदाश नहीं हो रहा था पहले संजय सिंग को संसद से सस्पेंड करवाया और अब उन्होंने आज उनको एक जूटे पूरे पूरी तरह से जूटे सवेरे से शाम तक बाउजी बता रहे हैं कि सवेरे से शाम तक सारे घरका छान मारा इन्होंने सारे तकिये गद्दे सारे सब छान मारा कुछ नहीं मिला इन लोगों को उसके अज़ शाम को ये गिरफतार करके ले गए अब चुनाव आ रहे हैं और जब से इंडिया एलाइंस बना है इंडिया एलाइंस बनने की वज़े से वो बुरी तरह से बौकलाए हुआ है प्रधाम मेंतरी जी क्योंकि उनको लग रहा है कि अगर ये अलाइंस सक्सेस्फुल हो गया जो की होगा तो फिर मोधी जी हार रहे हैं बुरी तरह से हार रहे है और उस बौकलाहट का भी एक नतीज़ा है कि आज उनको गिरफतार किया गया है अभी तो देखें दोजार चौबिस तक बहुत लोग गिरफतार होंगे हम डरा देंगे जुका देंगे अंव डरने वाले लोग नहीं है सच्छाए के रस्ते पर निकले हैं तो जब भी इसका खाम्याजा होगा उसको भुखतेगे पाकी सड़क में भी करेंगे कोट में भी करेंगे सब करेंगे धन्यों धन्यों